हेलो एवरीवन, आज का चैप्टर है sikkim, class 8 के chapter number 9। Have you ever visited a mountainous state? क्या आपने कभी किसी पर्वतीय राज्य गए हैं? माउंटेनियस का होता है पर्वतीय। इफ़ यस, यदि आपका आंसर है हाँ, टेल क्लास, अपने क्लास में बताइए क्या, about its people, food habits, dresses, climate, E T C etcetera. वहाँ के लोग क्या खाते हैं, वहाँ के लोग कैसे हैं, उनकी फूड हैबिट्स कैसी है, वो लोग क्या-क्या खाते हैं उसके बारे में, ड्रेसेज वो लोग क्या पहनते हैं उसके बारे में बताइए, और क्लाइमेट वहाँ की जलवायु कैसी है उसके बारे में भी बताइए। Sikkim is a tiny mountainous state in the heart of the eastern Himalaya. Sikkim एक छोटा सा राज्य है, sikkim एक छोटा सा पर्वतीय राज्य है। टीनी का अर्थ होता है छोटा, माउंटेनियस पर्वतीय, तो sikkim एक छोटा सा पर्वतीय राज्य है। In the heart of the eastern Himalaya, पूर्वी हिमालय के, ईस्टर्न मतलब पूर्वी होता है, पूर्वी हिमालय के बीच में। It is bounded by the Tibetan plateau in the north. Bounded का अर्थ होता है घिरा हुआ। इट इज मतलब ये जो sikkim है, ये sikkim घिरा हुआ है तिब्बतन प्लेटिया से, तिब्बतन प्लेटिया से। इन द नॉर्थ, किससे? नॉर्थ की दिशा में, ठीक है। The Chambui valley, Chambui valley of Tibet and the kingdom of Bhutan in the east. Chambui valley और भूटान, भूटान के साम्राज्य, द किंगडम ऑफ भूटान यानी भूटान के जो साम्राज्य है वो ईस्ट से घेर रखा है। Nepal in the west, Nepal west की दिशा से घेर रखा है। And Darjeeling in the south, और दार्जिलिंग साउथ की दिशा से घेर रखा है। In 1975 Sikkim became the twenty second state of India. 1975 में sikkim, 1975 में sikkim भारत के 22वें राज्य बन गए, भारत के 22वें राज्य बन गए। इट हैज़ ओनली, यानी इस यहाँ पर केवल पाँच लाख चालीस हज़ार चार सौ तिरानवे इनहेबिटेंट्स, इनहेबिटेंट्स का होता है निवासी रहते हैं यहाँ के लोग, यहाँ पर केवल इतना ही लोग हैं, पाँच लाख चालीस हज़ार चार सौ तिरानवे लोग हैं। And a total area of, और यहाँ की जो एरिया है, यहाँ का जो क्षेत्रफल है सात हज़ार छियानवे स्क्वायर किलोमीटर, बस इतना ही है। Sikkim is the least populated state of India. Sikkim बहुत ही कम जनसंख्या वाला राज्य है भारत में। The word Sikkim is a combination of two words. जो सिक्किम शब्द है ये दो शब्दों से मिलकर के बना हुआ है। पहला है सु एंड किम, एक शब्द है सु और दूसरा है किम। सु मीन्स, सु का अर्थ है न्यू, न्यू यानी नया, एंड किम मीन्स पैलेस और या हाउस। देयरफॉर इस प्रकार द वर्ड मीन्स, इस शब्द का मतलब हुआ, सिक्किम शब्द का मतलब न्यू पैलेस और हाउस, नया घर या नया महल। इन रेफरेंस, इन रेफरेंस कहा जाता है इस संदर्भ में, रेफरेंस का होता है संदर्भ में, इस संदर्भ में to the palace built by the state first rural ruler Phuntsok Namgyal. ऐसा कहा जाता है कि यहाँ के जो फर्स्ट राजा हुए हैं, रूलर यानी शासक, उसका नाम है पुंतसोक नामग्याल। इन्होंने ही अपना महल सबसे पहले बनवाया था यहाँ पर, इसीलिए सिक्किम का नाम सिक्किम पड़ा। The Tibetan name for Sikkim is Denjong. Tibet में, तिब्बत में सिक्किम को देंजोंग कहा जाता है। इसका क्या मतलब है? Which means the valley of rice. इसका मतलब है, देंजोंग शब्द का मतलब है वैली ऑफ राइस यानी चावल की घाटी। वैली ऑफ राइस का मतलब होता है चावल की घाटी। Sikkim is divided into four districts which include East Sikkim, West Sikkim, North Sikkim and South Sikkim. Sikkim को कुल चार भागों में बांटा गया, क्योंकि बहुत छोटा है ना, इसीलिए। तो चारों दिशा में एक एक जिला है, जो कि एक ईस्ट में है, एक वेस्ट में है और एक नॉर्थ में है और एक साउथ में है। बस इतना में सिक्किम सिमट जाता है। The district headquarters, district headquarters यानी जो डिस्ट्रिक्ट के जो जितने भी काम काज होते हैं, जिला में जो काम काज होते हैं, उसको देख रेख लास्टली कहाँ उसका प्रमाणित किया जाए, कहाँ पे दिया जाए, वो हेडक्वार्टर्स कहाँ में है, तो वो है गंगटोक में, आर गंगटोक यानी Mangan and Namchi, Jigging Mangan and Namchi respectively. ये कुछ लोग हैं जिनका बहुत पहचान है, जो जिन्हें रिस्पेक्ट मिलता है यानी इज्जत मिलता है, वो है Jigging Mangan Namchi. Gangtok is the capital of Sikkim. Gangtok क्या है? सिक्किम की राजधानी है। लिटरली शाब्दिक रूप से कहा जाता है मीन अ हाई हिल। ये जो गंगटोक शब्द है, इस शब्द का मतलब होता है हाई हिल यानी बहुत ऊंचा। It offers magnificent views of the snow clad Kanchenjunga. यानी यदि आप, ये क्या करता है, आपको एक नज़ारा प्रदान करता है। यदि आप गंगटोक पर खड़ा होकर के कंचनजंगा को देखेंगे तो आपको बहुत ही सुंदर और आकर्षक प्रतीत होगा। इसीलिए कहा गया कि मैनिफेस्ट करते हैं, एक दृश्य नज़ारा दिखाते हैं। The world's third highest peak which is regarded as the guardian deity of Sikkim. ये जो कंचनजंगा है ये दुनिया के तीसरे, दुनिया के तीसरे हाईएस्ट पीक, सबसे ऊँचे, ऊँची चोटी है, विच इज़ रिगार्डेड, जिसे माना गया है as the guardian deity of Sikkim. Guardian deity का अर्थ होता है सिक्किम के संरक्षक देवता, ठीक है। उसके बाद Sikkim is rich in flora, Sikkim में बहुत सारे फ्लोरा है यानी वनस्पति हैं, एंड फौना, फौना यानी जीव जंतु हैं, streams, ancient monasteries and lakes, बहुत सारे पुराने मोनेस्ट्रीज हैं यानी मठ हैं। मोनेस्ट्रीज का अर्थ होता है मठ, स्ट्रीम्स मतलब धाराएँ, नदी की धाराएँ, एंड लेक्स मतलब झील। The flora of Sikkim includes the rhododendron, the rhododendron the state tree, ये क्या है, राजकीय पेड़ है। Orchid, fig, banana, sal tree and bamboo, oak, chestnut, maple, birch, alder and magnolia also grow in large numbers. ये सारे, ये जितने भी हम आपको नाम बताए हैं, ये सारे बहुत ही बड़ी संख्या में उपजाए जाते हैं। The orchid Dendrobium nobile is the state flower of the Sikkim. Orchid Dendrobium nobile ये सिक्किम के स्टेट फ्लावर्स यानी राजकीय फूल हैं। आपसे सवाल पूछी जा सकती है कि सिक्किम के राजकीय फूल क्या है, तो वो होगा orchid Dendrobium nobile. The fauna of Sikkim includes, fauna में कौन कौन से शामिल हैं उसके बारे में, the snow leopard, snow leopard है, द मस्क डियर है, the bharal, the Himalayan tahr, the red panda, the Himalayan marmot, the serow, the goral, the barking deer, the common langur, the Himalayan black bear, the clouded leopard, the marbled cat, the leopard cat, the wild dog, the Tibetan wolf, the hog badger, the bittern, the jungle cat and the civet cat. Among the animals more commonly found are Are yaks mainly regarded reared for their milk, meat and as a beast of burden. ये जितने भी जंतु का नाम बताया है ये फौना है। क्या है? फौना है जो कि यहाँ पे पाया जाता है। उसके साथ ही साथ यहाँ के जो लोग हैं वो याक्स यानी याक को बहुत ही ज़्यादा पालते हैं। क्यों? क्योंकि करा कि मेनली रूप से इसको जो याक को पाला जाता है इसका तीन फायदे हैं। पहला फ़ायदा क्या है? इसको रियरेड का अर्थ होता है पालन। इसका पहला फ़ायदा है मिल्क, ये जो है मिल्क यानी दूध देती है। मीट, इससे मीट यानी मांस प्राप्त होता है। साथ ही साथ बीस्ट ऑफ बर्डन का अर्थ होता है बोझ ढोने वाला जंतु, तो ये बोझ ढोने में भी काम आता है, इसीलिए इसको यहाँ के लोग ज़्यादा पालते हैं। The birds found in Sikkim include the Imperial pheasant, the crimson, crimson horned pheasant, the snow partridge, the snow rooster, the lammer, the lammergeier and griffon vultures, as well as golden eagles, quail, plovers, woodcock, sandpipers, pigeon, cablers and robins. ये सारे पक्षी का नाम है जो कि यहाँ पर पाई जाती है। Sikkim is predominantly inhabited by the Lepcha, the Nepalese and the Bhutias. ये जो सिक्किम है यहाँ पर प्रीडोमिनेंटली मुख्यतः कौन-कौन लोग रहते हैं, तो लेप्चा जो कि यहाँ के मुख्य निवासी हैं। आपको याद रखना है कि लेप्चा यहाँ के मुख्य निवासी। यदि आपसे पूछी जाए कि सिक्किम के मुख्य निवासी कौन है तो कहेंगे लेप्चा। साथ ही साथ यहाँ पे लोग रहते हैं, नेपाली भी रहते हैं और भूटान के भी लोग रहते हैं। Nepali is the lingua franca. Lingua franca का अर्थ होता है यहाँ की मूल भाषा है। लिंगुआ फ्रांका यहाँ के मुख्य भाषा है। ये लिंगुआ फ्रांका का अर्थ होता है मूल भाषा। तो मूल भाषा कहाँ क्या है? नेपाली, यानी सिक्किम में नेपाली भाषा बोली जाती है, यहाँ के मुख्य भाषा है। English and Hindi are also spoken. यहाँ पर इंग्लिश और हिंदी भी बोली जाती है एंड अंडरस्टूड और समझा भी जाता है, लोग समझते भी हैं। इन मोस्ट ऑफ सिक्किम, अधिकांश जगहों पर सिक्किम में। Other language spoken in Sikkim include Bhutia और अदर लैंग्वेज, इन सभी को छोड़ करके और भी बहुत सारे लैंग्वेज यहाँ पे बोली जाती है, जिसमें है भुटिया, गुरगुन, लेप-, लेप्चा, लिम्बू, मागर, नेवारी, राय, सेपरा, Sunuwar and Tamang. The people in the rural areas grow cardamom. जो लोग गांव में रहते हैं, रूरल मीन्स गांव में, जो लोग गांव में रहते हैं वो लोग कार्डेमम यानी इलायची बड़े पैमाने पे उगाते हैं। Ginger, orange, apple, tea and orchards, ये सारे बड़े पैमाने पे उपजाते हैं। Rice is grown on the high Hill side, hill side ये जो राइस है यानी चावल जो है वो पहाड़ी के बगल में, जो पहाड़ी के साइड हैं उधर उगाए जाते हैं। Of the southern areas, south यानी दक्षिण की एरिया में बहुत ज़्यादा मात्रा में राइस यानी धान उपजाए जाते हैं। Sikkim is the biggest producer of cardamom in India. Sikkim राज्य भारत के सबसे प्रमुख राज्य में से आता है क्योंकि ये सबसे अधिक इलायची प्रोड्यूस करता है यानी उपजाता है। सबसे बड़ा राज्य है इलायची उत्पादन में। द मिनरल्स, मिनरल्स यानी खनिज, माइंड खनिज निकलता है यहाँ से। In Sikkim are copper, dolomite, copper मिलता है यानी तांबा, dolomite, milestone, graphite, mica, iron and coal, ये सारे खनिज यहाँ पर निकाले जाते हैं ज़मीन से। The people of Sikkim celebrated major Indian festivals such as Diwali. यहाँ के जो लोग हैं बहुत ही धूमधाम से फेस्टिवल मनाते हैं। कौन कौन से फेस्टिवल फेस्टिवल मनाते हैं? दिवाली एंड दशहरा बहुत धूमधाम से मनाते हैं। As the people of Sikkim mostly follow Buddhism, जबकि यहाँ के जो लोग हैं ये सबसे अधिकांश लोग बुद्धिज्म यानी बौद्ध धर्म को मानते हैं, फिर भी ये लोग दिवाली और दशहरा भी मनाते हैं। The festivals celebrated here are associated with the Buddhist festivals. यहाँ के जो फेस्टिवल्स हैं, जितने भी त्यौहार हैं, वो त्यौहार बौद्ध धर्म से एसोसिएटेड यानी जुड़ा हुआ है। The popular festivals they celebrated include, और वो लोग कौन कौन से फेस्टिवल मनाते हैं वो इस प्रकार से हैं: लोसार, सागा दावा, लहावेब, डुचिन, पलंग, लहासोल, द्रुपका, तेसी, लुमचू, लोसुंग, तिहार, दसैन एंड क्रिसमस। इस प्रकार से ये सारे फेस्टिवल्स वो लोग मनाते हैं। That's all.